से आप मिल चुके हैं, स्पोर्ट्स पर्सन से आप मिल चुके हैं और तमाम जो राजनीति के क्षेत्र के दिग्गज हैं उनसे भी आपकी मुलाकात हो ही चुकी है। अब बारी है एक्टिंग की, फिल्म इंडस्ट्री की। हमारी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत कम ऐसे सितारे हुए हैं जिन्हें कि पैन इंडिया कामयाबी मिली हो, लेकिन हमारी अगली मेहमान ने बहुत कम वक्त में तमिल, तेलुगु और हिंदी सिनेमा तीनों में बहुत ही अलग ढंग से अपनी पहचान बनाई है। तो तालियों की गड़गड़ाहट के साथ स्वागत कीजिए बेहद खूबसूरत और उतनी ही टैलेंटेड rakul preet singh का। rakul preet की एंट्री हो चुकी है और rakul preet के साथ chaupal में बातचीत को आगे बढ़ाएंगी पूजा और मोनिका।
तो chaupal के इस मंच पर rakul का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार जोरदार तालियां।
rakul, news18 India Chaupal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। How are you feeling today?
Thank you so much. I'm feeling great and a big warm hello to everyone here.
Rakul, सबसे पहला मेरा सवाल है, बहुत ही सिंपल सा है, दिल्ली की लड़की साउथ में कैसे छा गई?
Wow, इसका सवाल बहुत छोटा है पर इसका जवाब बहुत लंबा है।
हम सुनना चाहेंगे।
<laughs> Um, I think, I think destiny had its way.
हाँ, हम सुनना चाहेंगे।
उसमें, um, मुझे कुछ मालूम नहीं था। I was in, uh, right after school मैंने मॉडलिंग शुरू की थी और, uh, एक महीने के बाद मेरे फ़ोटोज़ कहीं पे पहुंचे जब मैंने क्लिक कराए एंड उन्होंने मेरे डैड को फ़ोन किया कि ये एक मूवी है and I actually refused. You know, I was just out of school in first year of college, Jesus and Mary College, right here, uh, studying mathematics honours. तो मैंने बोल दिया कि नहीं नहीं मुझे नहीं करना है अभी, पता है मैं मैथ्स पढ़ रही हूँ and, uh, um, uh, I, I had no idea about how big the South industry was. You know, Delhi से होके, uh, फौजी बैकग्राउंड से होके आप ज़्यादा फिल्में नहीं देखते हो उस टाइम पे। Uh, so I refused and then they called my father again after a few days and said, हमने इसका date of birth देखा है and she's gonna be a big star one day and we really want to be the ones to launch her. And I was surprised 'cause by then मुझे भी नहीं मालूम था कि मुझे acting इतना seriously करनी है। Uh, so then I thought, चलो pocket money के लिए film करते हैं because my pocket money was 2,000 rupees a month and I thought I'll make money in lakhs and I'll be the first one in my friends to have a car.
और उस टाइम वो स्विफ्ट और रिट्स गाड़ियाँ बहुत फेमस थी वो कॉलेज में। So that was my intention of doing that first film, but little did I did I know that the industry was so big और कन्नडा फिल्म थी वो पहली। But then I completed my education क्योंकि मेरी अटेंडेंस uh, की प्रॉब्लम हो गई थी and J M C was very very strict. Then I come yeah yeah they had major attendance issues. So फिर मुझे जब तेलुगु से कॉल्स आने लगे और तमिल से कॉल्स आने लगे, I could not do it and I used to tell them अरे नहीं मेरी अटेंडेंस गिर जाएगी, I do it later. मुझे मालूम ही नहीं था कि आप ऐसे मना नहीं कर सकते हो। So there big big makers I refused at that point and it was all out of being naive, you know, and, and not knowing. Uh, but then in my final year of college, I did Miss India. Then I moved to Bombay, and then I considered all the South films, you know, जिनके calls आ रहे थे. And that's how it began. And before I knew, जो मेरी पहली uh, तेलुगु फिल्म थी, वेंकटाद्री एक्सप्रेस, uh, वो काफ़ी बड़ी हिट हो गई थी. And uh, then I just signed more films. So that's how it started. So I think destiny.
तो मोनिका, ये जो सफर था वो maths, modelling and then Maya Nagari का था।
एग्जैक्टली।
जी।
आ,
मैथ्स, मॉडलिंग और माया नगरी, अद्भुत सफर।
जी। मॉडलिंग और मैथ्स साथ साथ होता था, आधा दिन कॉलेज आधा दिन shooting. I used to do it simultaneously.
हम हैरान हैं क्योंकि मैथ्स मुझे लगता है बहुत ही कम बच्चों का फेवरेट सब्जेक्ट होता है।
मेरा बहुत फेवरेट होता था वो। मुझे बाद में कॉलेज में आके पता चला कि maths is not just about numbers, is also theory of maths, which was not easy.
आ, आपने पैन इंडिया मूवीज में काम किया। आ, हाल ही में हम देख रहे हैं कि सिर्फ इंडिया में ही नहीं, आ, इंडियन फिल्म का डंका जो है वो ऑस्कर तक बज रहा है। और ये ऐसा दौर है जब देश अमृतकाल मना रहा है, इंडिया एक सुपर पावर के तौर पर इमर्ज कर रहा है। आप ऐसे वक्त में इंडियन सिनेमा को कितना पावरफुल मानती हैं?
I think ये सबसे अच्छा टाइम है करंटली इंडियन सिनेमा के लिए, because globally हम लोग इतने कनेक्टेड हैं और India as a country is a country which is very diverse yet very connected and very rich in its culture. So I think जब एक बंगाली इंडस्ट्री है जहाँ पर इतनी अच्छी फिल्में बनती हैं, या तेलुगु है या तमिल है या हिंदी है, हम में इतनी डाइवर्सिटी है और इतनी खूबसूरती है हमारे कल्चर्स में कि अगर best of every world comes together we can create truly international level cinema. And that's what has happened. You know what RRR has done और what Elephant Whispers has done is just is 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 amazing, and imagine we have so much more potential.
Potential की बात हो रही है तो आपके रोल्स भी कम पावरफुल नहीं थे rakul. uh, हाल ही में आपकी जो रिलीज हुई है छतरी वाली, uh, बहुत ज़्यादा अपलॉड किया जा रहा है आपके रोल को क्योंकि बेहद चैलेंजिंग रोल था और बेहतरीन तरीके से आपने उस रोल को निभाया है।
Thank you.
कैसा फीडबैक लोगों से आपको मिला है और आपको लगता है कि ऑडियंस का एक शिफ्ट हो गया है कि सोशल मैसेजिंग वाली जो मूवीज है उनमें इंटरेस्ट ऑडियंस का बढ़ता जा रहा है?
I think social mess You know, social messaging वाली मूवीज ऑडियंसेस काफ़ी टाइम से एक्सेप्ट कर रही हैं, and which is why there are so many films, you know, Toilet से लेकर, uh, विकी डोनर से लेकर, मतलब बहुत काइंड ऑफ फिल्म्स जो लोगों ने एक्सेप्ट की हैं। But I think what's more important is that social messaging के साथ साथ हमारा मेन काम है entertainment. तो entertainment के थ्रू अगर आप एक मैसेज दे पाएँ तो I think nothing is better than that. And रहा सवाल छतरी वाली का, सो छतरी वाली to me was a very special project because honestly जब मेरे पास script I, we being from the cities, you know, may not think like that. और तो मुझे लगा कि रियली लोगों को इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट नहीं है। जब फैक्ट्स और फिगर्स हमारे सामने आए, जब, uh, स्टैटिस्टिक्स देखे, सो सेक्स एजुकेशन स्कूल्स में एक मैंडेट है, लेकिन स्किप कर दिया जाता है, पढ़ाया नहीं जाता, you know, and there are too many people, specially not in the metropolitan cities, जिनको मालूम ही नहीं है कि उनके बॉडी में क्या है, you know, women don't know they have two ovaries, for example, uh, and I've seen it live. So, so to me it was a very, very special project, and release होने के बाद हमें इतने overwhelming messages आए. I remember there was this one lady who said on my social media, मैंने share भी किया था, uh, that I wanted to tell my husband, um, and thank you for making this film because I could show him the film and tell him. So if one person's life also changes because of a film, I think that's very, very amazing.
Rakul, आपने बेहद ही कम वक्त में इंडस्ट्री के जितने भी दिग्गज हैं उनके साथ का स्क्रीन शेयर कर लिया है, चाहे वो बिग बी हो, कमल हासन हो, अजय देवगन हो, अक्षय कुमार हो, अल्लू अर्जुन हो। क्या कोई प्रेशर होता है, क्या चलता है दिमाग में कि ये मंझे हुए सितारे जो इतने समय से इंडस्ट्री में हैं उनके साथ rakul काम कर रही है, क्या फीलिंग होती है?
नहीं, ऐसे कुछ फीलिंग नहीं होती है मुझे।
कोई प्रेशर नहीं होता?
मुझे प्रेशर नहीं होता है because I feel, you know, pressure हम, हम, I mean, I am gonna give a little philosophical answer here because I just feel कि हम लोग फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि अगर कोई काम है तो प्रेशर होना चाहिए। जब आपको उसके लिए पैशन है, जब यही करने के लिए पूरी ज़िंदगी आपने काम किया, इतने साल आप ऑडिशन लाइनों में खड़े हुए हैं, लोगों को मिले हैं, so today when I am in that moment and I am getting that opportunity और मैं प्रेशर में आ जाऊं, so then इधर I don't deserve to be there और there is something wrong, because when you have that moment you have to make the most of it. So pressure मुझे नहीं होता है।
एक, एक और सवाल है, अ, मोनिका, ये लैंग्वेज वाला जो बैरियर है।
हाँ बिल्कुल, मुझे भी ऐसा लग रहा है कि क्योंकि तमिल, तेलुगु, फिर उसके बाद bollywood, बहुत सारी लैंग्वेजेस आपने सीखी हैं, कैसे सीखी है इतनी सारी डिफरेंट लैंग्वेजेस?
जी,
और चैलेंजिंग तो होगा ही।
अगर, अगर मैथ सीख सकते हो तो लैंग्वेज भी सीख सकते हो। <laughs> I think रट्टा मार ही लेते हैं। No, I think, uh, uh, because I was doing my dialogues every day, uh, और, uh, I am somebody who's a people's person. Uh, मैं अगर किसी इंडस्ट्री में काम कर रही हूँ और वहाँ से मुझे इतना प्यार मिल रहा है और वहाँ पे फैंस हैं और फिर मैं जाके उनसे उनकी भाषा में भी बात नहीं कर सकती जो मेरा ब्रेड एंड बटर है, so I think that that's something wrong. तो, um, for me learning Telugu was a part of the process of doing Telugu films, क्योंकि मुझे इतना प्यार उधर से मिल रहा था तो मैं उनको thank you तो बोल पाऊँ तेलुगु में।
एग्जैक्टली
Um, सो नाउ यहाँ है तेलुगु लोग कोई भी? Nobody. So I thought maybe हो। So yeah, so Telugu is something that I speak probably as fluently as I speak Punjabi.
क्या आप बोल कर दिखा सकते हैं?
बोल पा रही, मैं भी यही कहना चाह रही थी।
आप क्या बोल, क्या बोलना चाहते हैं?
हमें समझ तो वैसे कुछ भी नहीं आएगा, पर आप
तो आप बोलिए कोई चीज़, मैं उसको हिंदी में तेलुगु में बोल दूंगी।
एनीथिंग फ्रॉम
News18 India के chaupal, अ, मंच, हाँ।
में आप सभी का स्वागत है। <laughs> एनीथिंग
<laughs> हाँ, ये सारा ही इंग्लिश है। News18 Chaupal. I just say I am very really happy to be at News18 Chaupal. News18 చౌపాల్లో వచ్చినందుకు చాలా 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 సంతోషంగా ఉంది.
बहुत बेहतरीन,
आ, हम सबकी बकेट लिस्ट भी होती है, ट्रैवल करना किसको पसंद नहीं होता। अभी इंस्टाग्राम पे आपका एक पोस्ट देखा हमने, नॉर्दर्न लाइट्स, लाइट्स देख कर आई आप, क्या फीलिंग होती है, वो क्या एक्सपीरियंस था?
I can't explain. मतलब I just feel that if anybody can, uh, मेरी इतनी कोई बकेट लिस्ट पे नहीं था to be honest. Northern Lights था, लेकिन वो 50 के आसपास होगा मेरे बकेट लिस्ट पे, बट प्लान पहले बन गया। You know, lot of my friends were going and I feel it's the most beautiful thing and the most magical thing. And there's a lesson I, I feel that Northern Lights gives, that you can't buy Northern Lights. No matter how rich you are, how influential you are, you cannot buy the magic of Northern Lights because they choose to come when they want to come, right? So it's your luck, it's your, uh, whatever magic that you create.
बिल्कुल
So it's such a reminder कि हम लोग कुछ नहीं है on the face of this universe, on the vastness of this universe. So when you stand under the Northern Lights, you're just grateful. Um, and for me, it was just a moment of extreme gratitude.
बिल्कुल। आ, आ, rakul, एक दौर आजकल bollywood में चल रहा है, रीमेक्स का दौर चल रहा है और खासकर जो भी साउथ की सुपरहिट मूवीज हैं वो bollywood में बन रही हैं। आप इसे किस तरीके से देख रही हैं? कंटेंट की कमी क्या bollywood में लग रही है कि रीमेक्स बन रही हैं साउथ की, कुछ ऐसा आपको फील होता है?
नहीं, I think अभी कोई दौर नहीं चल रहा है, ये सेवेंटीज़ एटीज़ से होता आ रहा है। अभी हम Social Media के दौर में हैं तो उसकी बात ज़्यादा हो जाती है। ये cross culture, whether it was Hindi की साउथ में रीमेक या साउथ की हिंदी में, वो तब से चलता आ रहा है। मतलब since many, many years, 20, 25, 30 years. It's just that we are more vocal about it now. And आपको एक्सेस है साउथ सिनेमा का भी और यहाँ का भी, तो आपको मालूम है कि अच्छा अभी तो OTT platform भी है जहाँ पर साउथ अवेलेबल है और ये, so it's a more, uh, transparent conversation like that. But I think ये हमेशा से चलता आ रहा है and it's not that content, content की कमी है, it's a इट्स अगर एक फॉर्मूला या एक स्क्रिप्ट एक रीजन में सक्सेसफुल हुई है, not people from that region do not consume content from Hindi और vice versa. So the makers feel that अच्छा अगर ये कहानी बहुत अच्छी है तो why not make it. Now Drishyam is a huge example of being such a big success, जबकि उसका रीमेक ऑलरेडी ओटीटी पे अवेलेबल था काफ़ी सालों पहले से, मतलब दो साल पहले से आई थिंक, एंड काफ़ी लोग देख चुके थे। वो एक सुपर हिट फिल्म का रीमेक है जो अवेलेबल था फिर भी हिट हुई। So there are enough people in our country who deserve to watch a good film, and I think that's the reason behind making remakes.
Uh, अच्छा rakul, एक डिबेट शुरू हो गई है कोविड के बाद से, थिएटर वर्सेस ओटीटी।
अच्छा जी,
आप इस डिबेट में कौन सी साइड पर हैं? क्योंकि आपकी खुद की जो मूवीज हैं, मैं कठपुतली की अगर बात करूं, हाईएस्ट वॉच्ड रही है शायद पिछले साल की मूवी, और आपकी लास्ट रिलीज जो है uh, छतरी वाली, वो भी ओटीटी पर रिलीज हुई है।
हाँ जी, जी जी,
अगर यही ट्रेंड जारी रहा तो क्या आप मानती हैं कि ओटीटी बिग स्क्रीन की जगह ले लेगी?
कोई चीज़ किसी चीज़ की जगह नहीं लेगा। I feel you know technology advance करती है। uh, अब जैसे कंप्यूटर्स आए, लेकिन उसके बाद मोबाइल फ़ोन्स आ गए, तो कंप्यूटर्स बंद नहीं हुए, पर कंप्यूटर्स अलग काम के लिए यूज़ होते हैं और मोबाइल फ़ोन अलग काम के लिए। इंटरनेट हमारे पास हाथ पे भी आ गया। सो आई फील दैट, या laptops, you know, so I feel technology will keep changing, and हम लोग एक फेज़ के थ्रू जा रहे हैं जहाँ पे सब ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन सा कंटेंट कहाँ के लिए होगा। You know, it's a transitional phase for the industry, क्योंकि कोविड के बाद लोगों के लिए भी it's tough to have that spending power. अगर हम देखें तो क्यों ओटीटी पे लोग फिल्में देख रहे हैं और क्यों थिएटर में नहीं देख रहे हैं, क्योंकि वो महीने में एक फिल्म अफोर्ड कर सकते हैं पूरी फैमिली के साथ देखने के लिए, because lot of people have had immense losses. So I feel ये एक फेज़ है जिससे हम गुजर रहे हैं। मैं हमेशा थिएटर के साइड पे रहूँगी बिकॉज मैंने बड़ा पर्दा, यू नो, एक ड्रीम किया है हमेशा से, अपने आप को बड़े पर्दे पर देखने की इच्छा रखी है और हुआ है ऐसा। But having said that, I think दोनों जो मीडियम्स हैं उनकी स्ट्रेंथ्स अलग-अलग हैं, दोनों की रीच अलग है, दोनों की ऑडियंसेस अलग हैं और दोनों पे आप अलग तरह के कंटेंट दिखा सकते हैं। You know, anything that is socially driven, like a film like Chhatriwali, I honestly feel कि अगर वो ओ टी टी पे नहीं होती तो हमें उस तरह की रीच शायद ना मिलती, बिकॉज एक टैबू है। तो लोग अपनी फैमिली के साथ जब एक प्री कंसीव्ड नोशन या टैबू है, वो शायद सोचेंगे हम ना कोई और फिल्म देख लेंगे थिएटर में, ये ओ टी टी पे देख लेंगे, because they are not sure if it's comfortable. But when they watch it they feel अरे इसमें तो कुछ नहीं था, you know, this is an absolutely universal film to watch. So you are at least giving them a safe space to watch a film like that. So I feel
बिल्कुल। rakul, अ, अगर मैं डिसिप्लिन पूछूं, क्योंकि आप फौजी किड हो, डिसिप्लिन में आप अपने आप को कितने नंबर देती हैं और क्या ये डिसिप्लिन जब आप सेट्स पर जाती हैं काम आता है?
100% काम आता है। I think अगर मैं अपने नंबर काट सकती डिसिप्लिन में से तो काट लेती, बट वो कूट कूट के मेरे अंदर भरा, भरा हुआ है that I can not be late. I have an O C D of time, even if that means अगर मुझे रेड uh, कार्पेट पे जाना है, अवार्ड फंक्शंस पे जाना है, तो शुरू में तो ऐसा होता था 9 P M onwards I would be the first person red carpet लग रही होती थी। I am not kidding. So I just feel discipline is something that goes a long way in your life. Uh, और मुझे खुशी होती है डिसिप्लिन्ड होके, मतलब I do it for myself, not for anyone else. And now people around me also know कि rakul को सही टाइम देना, वो एकदम लेट नहीं होगी, वो सही टाइम पे आ जाएगी। तो मेरे लिए अच्छा है ना, मेरा टाइम सेव होता है, मैं 10 चीज़ें और कर पाती हूँ।
तो डिसिप्लिन में 10 ऑन 10 है।
और दस चीज
अ, लेकिन, अ, जिस तरह का माहौल है, अ, ट्रोल्स आपको मिलते होंगे Social Media पर, कुछ रूमर्स ऐसे होते हैं जो शायद आप नहीं सुनना चाहती होंगी, आप उनसे कैसे डील करती हैं और क्या कभी ऐसा कोई मोमेंट आता है जब आपको उनकी वजह से अंडर कॉन्फिडेंट फील होता है?
अंडर कॉन्फिडेंट तो नहीं फील होता है, बट ऑफ कोर्स बुरा लगता है, uh, because at the end of the day we are all human. Uh, जब भी कोई you know, अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हो so everybody will take it in the right way, लेकिन कई बार लोग अननेसेसरीली मीन हो जाते हैं या आपको टारगेट करते हैं। शुरू में तो काफ़ी बुरा लगता था, but now I have gotten used to it. और एक मैंने अपने अराउंड, uh, you know blinkers लगा दिए हैं that for people who don't matter to me and my parents and my family and my loved ones and my work space, मतलब जो लोगों को सच्चाई पता होनी चाहिए या मेरा वर्क एथिक पता होना चाहिए या the kind of person that I am, as long as they know the truth and the reality, you can not make everyone happy. तो मैं पढ़ती ही नहीं हूँ।
तो आपने bollywood में जाते जाते एक छोटा सा सवाल, अब bollywood में आपने बहुत काम किया है, 2022 आपका बिजनेस ईयर भी रहा है, बैक टू बैक मूवीज की आपने, कोई ड्रीम रोल रह गया आपका?
अरे अभी तो शुरू किया है। <laughs> अभी तो बहुत काम करना है। अभी तो मुझे लगता है कि अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं है। Um, uh, ऑफ कोर्स कोई ड्रीम रोल नहीं। I my my biggest dream role is to do a love story, uh, something like a D D L J जो, uh, you know 25 साल के बाद भी सेलिब्रेट करते रहे लोग। एक evergreen cult film, uh, love story space में मैं करना चाहूँगी।
अब जल्दी से एक रैपिड फायर 59 सेकेंड्स
rakul के साथ।
Okay, okay,
विद rakul, फटाफट से जवाब देने, सोचने का बिल्कुल मौका नहीं मिलेगा।
ओ नो।
दिल्ली के
<laughs>
वन वर्ड आंसर,
गोलगप्पे या मुंबई का वड़ा पाव?
दिल्ली के गोलगप्पे, सूजी वाले।
bollywood या टॉलीवुड?
हाँ, फिल्म्स,
bollywood या टॉलीवुड?
ओके, गोल्फ और हॉर्स राइडिंग,
गोल्फ,
Uh, beaches or a mountain person?
Beaches.
Okay, house party और outdoor?
House party.
<laughs> I think we've got all the answers.
ये तो 59 seconds ही नहीं हुए.
<laughs>
You thought I'll take time, लेकिन you don't have questions.
Okay, I have more questions. I have more questions. Uh, we have 40 more seconds. Netflix and chill or traveling?
Traveling.
Red or black?
While I travel, I can always watch Netflix.
Which is your favorite color?
Huh?
Red or black, which is your favorite color? If you have to pick.
Red or black? Black.
And if not an actor, क्या होती हैं आप?
Golfer?
Golfer.
Yeah, maybe I, I wanted to do brand management, uh, MBA, so I would have done that.
Uh, इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया rakul आपका इस मंच पर आने
Thank you so much.
Thank you so much.
के लिए और इतने प्यार से, इतनी खूबसूरती से अपनी बात हमारी ऑडियंस के सामने रखने के लिए।
Thank you. Thank you so much. Thank you.
जोरदार तालियां rakul के लिए।
Thank you so much.
Thank you so much, Rakul. बहुत बहुत शुक्रिया.
Thank you so much Rakul, लेकिन दो मिनट और आपके धन्यवाद।
हमको प्रजातंत्र में आस्था प्राप्त हुई, सबका आस्था प्राप्त हुआ।
हर स्टेट कैपिटल में जा रहे हैं, वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर भी आपके साथ हमेशा हमेशा उस हरी झंडी दिखाने में आगे बढ़ रहे हैं, पीएम का सपना है। लेकिन इसमें भी एक आरोप लग रहा है कि जहां जहां चुनाव है वहीं वंदे भारत।
सवाल ही नहीं उठता। कैसे आप ये कह सकते हैं? महाराष्ट्र में अभी कौन सा चुनाव है? दो गाड़ियां वहां पे महाराष्ट्र में रवाना हुई। बंगाल में कौन सा चुनाव है? बंगाल में गाड़ी रवाना हुई। ऐसे कैसे कह सकते हैं? तमिलनाडु में कौन सा चुनाव है? तमिलनाडु में गाड़ी रवाना हुई।
तो मेरी शंका नहीं थी, लोगों की शंकाएं थी, मैंने आपसे पूछ लिया। एक और सर, आप लोगों ने शुरू किया है भारत गौरव ट्रेनें, मुझे लगता है अब तक छब्बीस, छब्बीस, अब तक छप्पन नहीं बोल रहा हूँ, अब तक छब्बीस। ये रिलीजियस टूरिज्म के लिए है मेरे ख्याल से। क्या पूरे देश में जितने भी पर्यटन, हमारे जो तीर्थ स्थल हैं, वहाँ पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सारे जगहों पे ऐसी ट्रेनें खुलेंगी, चाहे वो देश का कोई भी कोना हो?
इसमें बहुत डीप थिंकिंग प्रधानमंत्री जी की है। पीएम साहब ने कहा कि हम दुनिया के किसी भी देश में जब भी जाते हैं, छोटी-छोटी चीज़ें होती है, उस छोटी सी चीज़ को उसके ऊपर कितना सुंदर तरीके से, उसको कितने प्रभावशाली तरीके से, कितने इफेक्टिव वे में अपने कल्चर को दिखाने का दुनिया भर में होता है।
आ गए।
और हिंदुस्तान के कल्चर में, हिंदुस्तान की संस्कृति में तो लाखों चीज़ें हैं, लाखों ऐसी जगह हैं जहाँ पे दुनिया भर से लोग आके देखना चाहिए। तो रेलवे को उसका एक माध्यम बनाना चाहिए। उसी कॉन्सेप्ट को पीएम साहब ने दिया भारत गौरव ट्रेन का नाम। और इसमें कॉन्सेप्ट में क्या है कि मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं ज्योतिर्लिंग। हमारे जितने भी ज्योतिर्लिंग हैं उन वहाँ तक जाके दर्शन करने का, या फिर शिरडी साईं बाबा, शिरडी साईं बाबा के दर्शन करने के लिए, उनसे कनेक्टेड जगह पर जाने के लिए, या फिर हमारे बाबा साहेब अंबेडकर जी के पांच तीर्थ, उन सब पे जाके अच्छे से लोग देख पाए, एक्सपीरियंस कर पाए, फील कर पाए, ये उन कॉन्सेप्ट्स को लेके ट्रेन्स बनी है और सुपर हिट जा रही है, सुपर सक्सेसफुल जा रही है। अभी तो रिसेंटली गरवी गुजरात ट्रेन।
तो chaupal में वक्त एक बार फिर से हो गया है देश के अहम मसलों के ऊपर चर्चा करने का। तीन दिग्गज नेता अब मंच पर आने वाले हैं। स्वागत कीजिए, हमारे साथ बीजेपी सांसद सुधांशु त्रिवेदी जी आने वाले हैं, कांग्रेस से सुप्रिया श्रीनेत हैं।